Finally, 11 Labs का alternate website मिल गया और जहां तक मुझे लगता है ये सारे AI Creators वालों के लिए सबसे ज्यादा demanding वीडियो है तो चलिए मैं बताता हूँ आपको ऐसी website जिसमें same 11 Labs के voice available है same speaker के साथ तो अब बिना कोई बकवास के चलते हैं अपने main website पर और सबसे पहले बताता हूँ कैसे आप इसे free में use कर सकते हो और ये same चीज आप mobile से chrome पर desktop site open करके या ऐसे normal भी कर सकते हो तो यहां sign up for free पर click करना यहां आपको अपने email से login नहीं होना है आपको google पर आकर search करना है temp mail और ये website open कर लेना फिर ये page आ जाएगा अब यहां से email copy कर लो और उस website पर आकर paste कर दो फिर continue पर click करना अब यहां temp mail पर verification code सेंड करेगा तो आप वापस इस website पर आकर अपना inbox चेक कर सकते हो फिर इस verification code को copy करके इस website पर आकर उसे paste कर दो या type भी कर सकते हो और फिर इसे verify कर लो अब देखो यहां पर password create करना है पहले से कोई password बना हुआ नहीं है आपको अपने मर्जी का password यहां पर डालना है और जो लोग यह simple सा चीज नहीं कर पाते password create करने का उनको सिर्फ एक ही बात कहना चाहूंगा अब आगे बढ़ते हैं यहां simple अपना कोई भी नाम लिख कर next step पर आ जाना अब यहां आपको continue पर click करते जाना है जब तक आप इस page पर ना पहुँच जाओ यह कुछ भी purchase करने की ज़रूरत नहीं है नीचे side start with free पर click करना और फिर आप home page पर पहुँच जाओगे यहां पर आपको voice को select कर लेना है उसके बाद जो भी text है या जो भी script है उसे यहां पर paste करना मैं अभी अपना script copy कर लेता हूँ और यहां उसे paste कर देता हूँ फिर यहां हिंदी को select कर लेना अब main है speaker देखो यहां जो अमर नाम का है वो जो हम 11 labs में Josh speaker यूज करते हैं वो है और girls में अदिती अकृती की बहुत अच्छी voice है उसके बाद पृत्वी और रिसी सेम अडम की voice है जो हम 11 lab में यूज करते हैं तो अभी हम Josh याने की अमर select कर लेते हैं उसके बाद Go पर click करते हैं देखो ये कुछ time में generate हो जाएगा अब आप ये voice सुन सकते हो अब यहाँ पर ये English में क्यों बोल रहा है ये अभी तक मुझे समझ नहीं आया है कि क्यों ऐसा हो रहा है लेकिन सेम यही step से दूसरे script को copy paste करके जब मैं generate किया तो उसमें Hindi बोल रहा था मैं चाहता तो आपको दूसरे script में generate करके बता देता कि ऐसा करने पे आपको voice मिल जाएगा लेकिन आपको सेम ये problem होगी तो आप वहाँ पे फंस जाओगे इसलिए मैं आगे का solution जो मुझे समझ आया वो मैं बताने वाला हूँ तो इसमें अगर हम शुरू के line को cut कर रहे हैं उसके बाद generate करते हैं तो हमारी voice हिंदी में आने लग जाती है आप सुन सकते हो अगर आप 65 million प्रकाश वर्ष दूर किसी अन्य ग्रह पर से किसी उन्नत दूरबीन द्वारा अगर आप प्रिथवी को देखने का प्रयास करते हैं तो आपको प्रिथवी पर चलते हुए डाइनासोर दिखाई देंगे यही नियम हमारे लिए प्रोफाइल पर आजाओ और यहां से इसे लॉग आउट कर लो फिर से साइन अप फॉर फ्री पर क्लिक करना दुबारा टेंप मेल पर आजाओ फिर यहां डिलीट पर क्लिक करें और फिर इस इमेल आईडी को डिलीट करके न्यू इमेल जेनरेट कर लो इसके बाद सेम वही प्रोसेस रहेगा इस न्यू इमेल आईडी से लॉग इन करने पर आपको फिर से वो क्रेडिट मिल जाएगा आप फिर से दो बार voice generate कर पाओगे एन इस website का नाम है coheshiv.so इसका link मैं नीचे description पर दे दूँगा अब वहाँ से देख सकते हो और जैसे कल सब को पता है दोपहर में Studio D.I.D. में video generate करने पर watermark पूरे video पर आ रहा था लेकिन अब वो problem solve हो चुकी है D.I.D. ने वापस पहले जैसे कर दिया है सब कुछ और जैसे मैंने बोला था Instagram पर growth और reels viral करने की video आने वाली है लेकिन इस video की demand इतनी ज्यादा थी कि मुझे लगा आप लोग जब video ही नहीं बना पाओगे तो growth की बात ही नहीं होती तो Instagram पर growth करने की video बहुत ही जल्द आने वाली है उस video के लिए channel को अभी subscribe कर लिए रहो और 11 lab के problem का solution भी left side show हो रहे video पर बताया गया है आप उस पर click करके देख सकते हो मिलते हैं इस video पर Thanks for watching